Welcome back friend, तो स्वागत है एक बार फिर से हमारे इस चैनल पर। और जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि 17 अगस्त यानी आज से ही ग्रुप डी की परीक्षा की शुरुआत हो गई है। तो साइंस के क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा पूछे जा रहे हैं और ऐसे ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि आमतौर पर आप लोग उसे ध्यानपूर्वक नहीं पढ़ते। कुछ ऐसे टॉपिक आज आप लोग को बताने जा रहा हूं जो लोग अभी एग्जाम नहीं दिए हैं उनके लिए भी फायदेमंद होगा। हमारे द्वारा साइंस के जितने भी वीडियोस दिए जा रहे हैं उनको ज़रूर ध्यान से देखें। आइए मैं आज आपको एक स्पेशल टॉपिक बताता हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है गोलीय दर्पण में प्रतिबिंब का बनना। गोलीय दर्पण में प्रतिबिंब तो बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इससे सवाल भी पूछे जा रहे हैं। तो मैं आज इसको इतने ज़बरदस्त तरीके से बताने जा रहा हूं कि ये आप लोगों का बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। स्टूडेंट्स, सबसे पहले मैं बता देता हूं कि आप लोग ये जानते होंगे कि प्रतिबिंब दो प्रकार के होते हैं, वास्तविक और काल्पनिक। और कौन सा दर्पण कब वास्तविक बनाता है, कब काल्पनिक बनाता है, कौन सा दर्पण दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनाता है, कौन सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है, ये सभी बात को समझना बेहद जरूरी है। आइए आपको मैं बताता हूं। सबसे पहले यहाँ पर जो जरूरी चीज है, प्रतिबिंब दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है वास्तविक प्रतिबिंब और दूसरा होता है काल्पनिक प्रतिबिंब। वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है पहले इसे समझ लेना जरूरी होता है। वास्तविक प्रतिबिंब जो दर्पण के सामने बनता है, यानी दर्पण वाले जिस साइड से दर्पण का परावर्तक सतह होता है, अगर उसी तरह प्रतिबिंब बने तो उसे हम वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। लेकिन अगर प्रतिबिंब दर्पण के परावर्तक सतह के विपरीत तरफ जाके कटे तो उसे हम लोग काल्पनिक प्रतिबिंब कहते हैं। यानी कि ये आभासी है, वर्चुअल प्रतिबिंब होता है जिसे हम पर्दे पर नहीं उतार सकते। वास्तविक प्रतिबिंब को हम पर्दे पर उतार सकते हैं। देखिए यहाँ पर गोलीय दर्पण की बात हो रही है, इसके बाद हम लेंस की चर्चा दूसरे वीडियो में करेंगे। दर्पण दो प्रकार के होते हैं, ये आप लोग जानते हैं। दर्पण कौन कौन से होते हैं? दर्पण पहला हमारा होता है अवतल दर्पण और जो सेकेंड होता है हमारा वो होता है उत्तल दर्पण। अवतल दर्पण वो होता है जिसका परावर्तक सतह धंसा हुआ होता है, यानी इस तरह से होता है। और उत्तल दर्पण वो होता है जिसका परावर्तक सतह उभड़ा हुआ होता है, यानी कि उठा हुआ होता है। अब यहां पर देखिए हम प्रतिबिंब का स्थान और उसकी प्रकृति को कैसे निर्धारित करते हैं। सबसे पहले यहां पर हम लोग जब भी दर्पण बनाते हैं इसके बीचों बीच हम इस तरह से एक मुख्य अक्ष लेंगे और मुख्य अक्ष जहां पर दर्पण को काटता है उसे हम लोग उस बिंदु को ध्रुव कहेंगे। ध्रुव से कुछ दूरी पर हमारा फोकस होगा और ये दर्पण का जो केंद्र होता है वो वक्रता केंद्र, उसे हम लोग सी से डिनोट करते हैं। और इस सी और पी के बीच की जो दूरी होती है उसकी आधी दूरी पर मुख्य फोकस होती है, यानी कि जो फोकस दूरी है वो इस त्रिज्या की आधी होती है।
यानी यहाँ पर हम पी एफ को फोकस दूरी छोटी एफ से सूचित करते हैं और ये जो पी सी है यहाँ से इस जगह तक, इसे हम लोग पी सी को बड़ी आर यानी कि इसे हम लोग त्रिज्या कहते हैं, इसे बड़ी आर से सूचित किया जाता है। इस बात को हमेशा याद रखना है। और ये याद रखना है कि जो ये त्रिज्या होती है वो फोकस दूरी की दुगनी होती है, यानी फोकस दूरी जो है इस त्रिज्या की क्या होती है, आधी होती है, इसीलिए एफ बराबर आर बाई टू। कहने का मतलब ये है कि अगर पी सी बीस सेंटीमीटर होगा तो पी एफ दस सेंटीमीटर होगा। इसमें कोई कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। हमेशा जो वक्रता त्रिज्या होती है वो फोकस दूरी की दुगनी होती है, यानी फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या से आधी होती है। ऐसे क्वेश्चंस कई बार पूछे जा सकते हैं। यहीं पर अगर हम उत्तल दर्पण की बात करें तो उत्तल दर्पण का जो हमारा मुख्य फोकस होता है, सबसे पहले इसका केंद्र जो होगा उसे हम लोग वक्रता केंद्र कहेंगे और इसके ठीक आधी दूरी पर हमारा मुख्य फोकस होगा और ध्रुव है। इस प्रकार से यहाँ भी वही बात है, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर समझने की बात यह होती है कि अगर हम लोग लाइन नंबर लाइन पे बात करें तो नंबर लाइन पे हमारा बाईं ओर माइनस और दाईं ओर प्लस होता है। इसी प्रकार हमारा बाईं ओर माइनस और दाईं ओर प्लस होगा। तो जब भी अवतल दर्पण का फोकस वक्रता त्रिज्या जो भी होगा वो हमेशा ऋणात्मक हो जाएगा और जो हमारा उत्तल दर्पण का फोकस और वक्रता त्रिज्या जब भी होगा वो धनात्मक हो जाता है, क्योंकि ये दाईं ओर होता है, केंद्र के दाईं ओर होता है। यानी कि संख्या रेखा पर जो शून्य होता है यहां हम उसे पी के द्वारा जानते हैं। उम्मीद है कि इस चीज को आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अब आपको मैं अगले सेगमेंट पर लिया, लिए चलता हूं, जहां कि आप लोग को यह पता चलेगा कि किस स्थान पर वस्तु को रखने से प्रतिबिंब कहां बनेगा। इसे रटने की आवश्यकता नहीं है, आप इसे बिल्कुल इसके डायग्राम को समझ लें कैसे प्रतिबिंब बनता है, आप उसको डायग्राम बनाकर खुद ही समझ सकते हैं। तो चलिए आपको मैं कुछ प्रतिबिंब को बनाकर यहाँ पर समझाता हूँ, इमेजेस जो कि कैसे बनता है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अवतल दर्पण की। आपको हमेशा याद रखना है कि अवतल दर्पण एक <clears throat> ऐसा दर्पण होता है जो कि दोनों प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है। मीन्स वो काल्पनिक प्रतिबिंब भी बनाएगा और वो वास्तविक प्रतिबिंब भी बनाता है। ये अवतल दर्पण करता है। <clears throat> लेकिन उत्तल दर्पण हमेशा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब ही बनाता है। तो ये कैसे होता है, आइए हम लोग इसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले मैं <clears throat> आपको अवतल दर्पण में अलग-अलग जगहों पर वस्तु रखकर दिखलाता हूं। ये एक अवतल दर्पण है, यहाँ पर हमारा ध्रुव है, ये मुख्य फोकस है और ये हमारा वक्रता केंद्र सी। अगर यहाँ पर हम एक वस्तु को सी के बाहर रख दें, यानी वक्रता केंद्र के बाहर रख दें, जब वस्तु वक्रता केंद्र के बाहर यानी वक्रता केंद्र और अनंत के बीच हो जाए, तो नियम क्या होता है प्रतिबिंब बनने का, सबसे पहले इसे समझना है। तो सबसे पहले प्रकाश की किरण वस्तु के टॉप से होकर आती है और दर्पण से प्रकाश टकराने के बाद ये मुख्य फोकस से होकर गुजरती है। हमेशा ये जब भी वस्तु के टॉप से होकर आएगी तो ये मुख्य फोकस से ही होकर गुजरती है। लेकिन जो प्रकाश का एक दूसरा किरण होता है वो हमेशा वक्रता केंद्र से होकर गुजर जाता है। अब आप सीधे तौर पे देख सकते हैं कि यहाँ पर जो प्रतिबिंब बन रहा है, चूंकि इसका कटान बिंदु नीचे की तरफ है इसलिए ये उल्टा प्रतिबिंब हो जाता है। अगर कटान बिंदु ऊपर की तरफ हो तो वो काल्पनिक प्रतिबिंब बनेगा और वो प्रतिबिंब दर्पण के दूसरी ओर बनेगा। अगर कटान बिंदु नीचे की ओर है इसका मतलब ये उल्टा प्रतिबिंब है और उल्टा प्रतिबिंब वास्तविक प्रतिबिंब होता है। यानी आपको ये हमेशा याद रखना है कि वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा होता है, काल्पनिक प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है। अब आपने देखा कि अगर हम वक्रता केंद्र और अनंत के बीच वस्तु को रखेंगे तो प्रतिबिंब वक्रता केंद्र और फोकस के बीच बनेगा। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पे रटने की आवश्यकता नहीं, हम डायग्राम बनाएंगे और सीधा हम पता कर सकते हैं कि प्रतिबिंब कहां पर बनेगा। इसी प्रकार से हम अलग-अलग जगहों पर वस्तु को रखकर प्रतिबिंब बना सकते हैं। अब देखिए एक कंडीशन होता है, हमने कहा कि अवतल दर्पण में वास्तविक काल्पनिक दोनों प्रकार के प्रतिबिंब बनते हैं। अब काल्पनिक प्रतिबिंब कैसे बनता है जरा हम लोग इससे समझ लेते हैं। मान लीजिए हमने वस्तु को यहां पर रख दिया, यानी कि दर्पण के पोल यानी ध्रुव और फोकस के बीच में। अब हमारा जो प्रकाश का किरण है वो आपके वस्तु के टॉप से होकर जाएगा और दर्पण से टकराने के बाद ये कहां से गुजरेगा, ये फोकस से होकर गुजरेगा। और मैंने क्या कहा, दूसरा प्रकाश हमेशा कहां से गुजरता है, वो वक्रता केंद्र से होकर गुजरता है। लेकिन अब आप देखेंगे तो ये इस तरफ फैलता चला जा रहा है, तो ये इस तरफ बिल्कुल ही नहीं कटने वाला। तो हम लोग सोचते हैं, कल्पना करते हैं कि अगर हम इसे इस तरफ बढ़ा दें तो ये कल्पना की बात है क्योंकि प्रकाश इस तरफ जा नहीं रहा है, इसे हम लोग काल्पनिक लाइन कहते हैं। कल्पना में जब हमने देखा तो ये आगे जाकर यहाँ पर कट गया। अब देखिए कटान ऊपर है तो ये सीधा प्रतिबिंब बन रहा है, और जैसे ये सीधा प्रतिबिंब बना इसका मतलब ये काल्पनिक प्रतिबिंब हो। काल्पनिक प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है। अब आपने देखा कि काल्पनिक प्रतिबिंब अवतल दर्पण में कब बनेगा, जब वस्तु को हम फोकस और वक्रता सॉरी फोकस और ध्रुव के बीच रख देंगे। कहां रख देंगे, फोकस और ध्रुव के बीच। एकमात्र ऐसा कंडीशन होता है जब हम फोकस और ध्रुव के बीच रख देंगे तो यहां पर काल्पनिक प्रतिबिंब बन जाएगा, और बाकी किसी भी स्थिति में केवल और केवल वास्तविक प्रतिबिंब ही बनता है। किस दर्पण में, अवतल दर्पण में। ये तो आपने समझ लिया। आप अब अलग-अलग जगहों पर, चाहे वक्रता केंद्र हो, चाहे वक्रता केंद्र और फोकस हो, चाहे फोकस हो, चाहे फोकस और ध्रुव के बीच, आप किसी भी जगह पर वस्तु को रखकर प्रतिबिंब बनाकर खुद से उसकी स्थिति को जान सकते हैं कि प्रतिबिंब कहां पर बनेगा।
अब आइए हम देखते हैं उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब बनने का आरेख। हमने क्या कहा आपसे कि उत्तल दर्पण में सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रतिबिंब बनता है, वो काल्पनिक बनता है। और इस काल, इसके काल्पनिक होने का ये रीजन भी होता है कि क्यों सिर्फ इसमें काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। यहां पर ध्रुव है, ये दर्पण का वक्रता केंद्र, ये मुख्य फोकस हो जाता है। अब आप ये सोचेंगे कि इसका परावर्तक सतह इस तरफ है, और जब भी हम किसी वस्तु को रखेंगे तो परावर्तक सतह की ओर रखेंगे, ना कि रंगे हुए पार्ट की तरफ रखेंगे, क्योंकि दर्पण का पीछे वाला पार्ट तो रंगा होता है, अब इस तरफ से तो प्रतिबिंब नहीं बनेगा। इसलिए वस्तु को हमेशा हम बाईं साइड ही रख सकते हैं, दाईं साइड तो रख नहीं सकते। अब जब हम वस्तु को बाईं साइड रखेंगे तो यहाँ कोई कंडीशन नहीं बनता, आप यहाँ रख लो, यहाँ रख लो या यहाँ रख लो, कंडीशन वही होगी। अब आप देखेंगे कि जब ये उत्तल दर्पण है, जब उत्तल दर्पण से के साथ पास वस्तु रखिए, प्रकाश जब इसके टॉप से होकर जाएगा तो चूंकि ये जो परावर्तक सतह है इस तरफ है, तो ये यहाँ से परावर्तित होकर ये क्या होगा, इस तरफ लौट जाएगा। ये हमेशा क्या होता है, परावर्तक सतह इस ओर होने के कारण ये दर्पण से टकरा कर इधर लौट कर चला गया। लेकिन ये ऐसा लगता है कि शायद ये कहीं ना कहीं एफ से होकर गुजर रहा हो। हम लोग इसे काल्पनिक रूप में महसूस करते, करते हैं। और दूसरी रेखा हमने क्या बताया था, ये सीधा सी से होकर गुजरता है, तो यहां तक तो ये ठीक जा रहा है, लेकिन यहां के बाद ये काल्पनिक हो जाएगा। तो यहां पर जब ये काल्पनिक रूप से कटता है तो ये देखिए बहुत ही छोटा और ये सीधा प्रतिबिंब बना, और सीधा प्रतिबिंब का मतलब काल्पनिक। तो उत्तल दर्पण में काल्पनिक और छोटा प्रतिबिंब बनता है, और आप वस्तु को कहीं भी रखेंगे तो इसका यही प्रतिबिंब बनेगा। यानी कि उत्तल दर्पण हमेशा वस्तु का छोटा और काल्पनिक प्रतिबिंब ही बना पाता है, जबकि अवतल दर्पण बड़ा प्रतिबिंब बनाता है, वास्तविक भी बनाता है, काल्पनिक भी बनाता है। तो उम्मीद है कि आप लोग अब इस चीज़ को समझ गए होंगे कि कैसे अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब बनता है और उसकी स्थिति क्या होती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और हमारे इस तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम रेगुलर आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।